हैलो फ्रेंड, टेक बित मनिस यूटूब चनल में आपका स्वागत है, मैं मनिस कुमार चंद्रा और आज का टॉपिक है SMD रेजिस्टेंस का बेलू निकालना, मैरे पास दो PCB सरकिट है, जो की LED ड्राइवर सरकिट है LED बल्प का ड्राइवर सरकिट है, और LED टूबलेट का ड्राइवर सरकिट है, यह वाला जो आप देख रहे हैं, यहाँ LED बल्प का ड्राइवर सरकिट है और यह आप देख रहे हैं LED टूबलाइट के ड्राइवर सरकीट है इसमें जो SMD पेकेज में कंपोनेंट यूज होते हैं जैसे की रजिस्टेंस रजिस्टेंस का बेलू निकालना आपको सिखाऊंगा जो SMD रजिस्टेंस होते हैं इसमें कोड कोडिंग होता है उस कोड को मैं आपको रजिस्टेंस बेलू निकालना सिखाऊंगा तब वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले SMD पेकेज में दोनों में दोनों ड्राइवर सरकीट में पाँच पाँच कमपोनेंट लगे हो हैं जैसे की SMD रजिस्टेंस इस ड्राइवर सरकीट में पाँच कमपोनेंट लगे हो हैं SMD पेकेज में रजिस्टेंस और इसमें भी ड्राइवर सरकीट में पांच कंपोइंट लगे हुए है SMD पेकेज में रजिस्टेंस मैं रजिस्टेंस के बाद कराऊ तो आप इसका बेलू को देखते हैं मैं आपको जूम करके दिखा जाता हूँ यह आप देख सकते हैं इसमें टोटल पांच SMD पेकेज में रजिस्टेंस लगे हुए है और इसमें भी पांच SMD पेकेज में रजिस्टेंस लगे हुए है तो यह आप देख सकते हैं LED ड्राइवर सरकीट, LED बल्फ एंड LED टूब लाइट जो की SMD इसका फूल फाम होता है Surface Mount Device यह रजिस्टेंस का सिम्बॉल है और R इसका यूनिट होता है ओम तो सबसे पहले LED बल्फ का ड्राइवर सरकीट का देखते हैं बेलू तो R1 रजिस्टेंस लगा है रजिस्टेंस R1 लगा है जिसका कोडिंग है 2R2 तो इसका बेलू होता है रजिस्टेंस में 2.20 ओम का 2.20 ओम उसके बाद R10 का बेलू का मेंचन है 4.701 उसका बेलू है 4.70 किलो ओम 4.70 किलो ओम का रजिस्टेंस है 4.701 का कोड का उसके बाद R2 2R2 जिसका बेलू कमेंचन है 2.20 ओम यह हमारा SMD पेकेज में कोडिंग कोड देता है उसका हम रजिस्टेंस के बेलू निकालते हैं तो 2.20 ओम जिरो ओम उसके बाद R9 इसका कोडिंग है 2.003 इसका कोडिंग का में कोड का बेलू है 200 किलोओम का 200 किलोओम का रजिस्टेंस है R9 उसके बाद लाश्ट अक बेलू है LED बल्ब का ड्राइवर सर्कुट का R11 रजिस्टेंस का कोड है 104 यह हमेशा ओर्पुट साइड में होता है जो पैलर कैपिसीटर के पैलर लगा होता है 104 और इसका बेलू बनता है 100 कीलोओम का रजिस्टेंस बनता है 100 कीलोओम का रजिस्टेंस 100 कीलोओम का रजिस्टेंस उसके बाद Second यह हमारा LED Teubelet का driver circuit का resistance value है तो सबसे पहले R1 देखते हैं यह value code है 1R50 इसका मतलब है कि 1.50 ohm उसके बाद R2 resistance 2R00 इसका मतलब है कि 2 ohm का resistance है 2.00 ohm 2 ohm का resistance है और उसके बाद R3 यह R3 resistance जिसका value कमेंचन है 154 जिसका value है 150 kilo ohm का resistance है R3 उसके बाद R4 resistance जिसका value कमेंचन है 272 coding उसके बाद इसका value बनता है 2.70 kilo ohm का यह आप लेख सकते हैं और राश्ट रजिस्टेंस का value है R5 जिसका value कमेंचन है 753 75 kilo ohm का resistance 75 kilo ohm का resistance बनता है चाय आप इसका screen shot ले सकते हैं आप इसके नेश्ट वीडियो में जो कि यह हमारा देख रहे हैं PCB circuit यह हमारा rechargeable LED bulb के driver circuit है जो कि मैं आपको इसमें जो SMD package में रजिस्टेंस यूज है उसका value निकालना सिखाऊंगा जो कि back site में जो SMD package में रजिस्टेंस आपको दिख लाओगा उसका भी value लिकार कर बताऊंगा लेकिन अगले वीडियो में बताऊंगा जल्ली अप्लोड हो जाएगा वहां से आप जाके देख सकते हैं फिल हाल इस वीडियो में बस इतना ही ठेंक्स फर वाचिंग अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करें और अधिक साधिक शेल करके सब्सक्राइब कर ले सब्सक्राइब करके बिल आइकन को प्रेस कर दे कायक की मेरे आने वाले वीडियो का नोटिपिकेशन आपको जल्ली पुचले धनिवाद ज्सराइब कर देल